Simple & Unique Kitchen को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट रेसिपीज की वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए हलो प्रेंड्स आप सबका स्वागत हैं Simple & Unique Kitchen में मेरा नाम है शाली आज मैं बनाऊंगी बेल का सर्वर अगर रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें तो हाईए बेल का सर्वर्थ बनाना शुरू करते हैं इसे बनाने के लिए एक बेल चैसे साथ टेवल स्पून शक्कर आइस क्यूब्स जीरा पाउडर काला नमक और पानी के जुरूरत है सबसे पहले हम बेल लेंगे और इसे तोड़ लेंगे हम इसे अच्छे से तोड़ लेंगे अब हम एक बाउल लेंगे और इस पूटे हुए बेल मेंसे इसका गूदा निकाल लेंगे हम इसमें इसके अंदर खा गूदा जो है वो अच्छे से स्पून की मदद से निकालते हैं हम पूरे बेल में से इसी तरीके से इसका गूदा निकाल लेगे अब इसपून से हलका सा मैश करेंगे और इसमें शक्कर डाल दिंगे शक्कर डालने के बाद इन नौनों को अच्छे से मैश करते हुए मिक्स करेंगे फिर इसमें अब हम थोड़ा सा पानी डाल दिंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे हम इन्हें हाथों की मदद से भी मिक्स कर लेते हैं अगर स्पून से मिक्स नहीं हो रहा है हम भी इसे हाथ से मिक्स करेंगे अगर आपको हमारा चैनल की रेसेपी जो है वो पसंद आ रही है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे और इसे स्पून से दुवारा से मिक्स करेंगे अब हम एक जग लेंगे और एक छनली लेंगे और इस गूदे को छनली की मदद से चान लेंगे हम इसे अच्छे से चान कर इसका जो रस है वो जग में निकाल लेंगे इसे स्पून की मदद से प्रेस करते हुए हलका साथ चान कर इसके रस को निकाल लेंगे और अब जो हमारा गूता बचा है वो हम एक वार फिर से बाउल में डालेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी और डाल लेंगे थोड़ा सा पानी डाल कर इसे तुवारा से मेश करते हुए इसका जो बचा हुआ रस है वो निकालेंगे अब हम इसमें से अच्छे से और इसके जो छूच है वो हम इसे साइट से निकाल कर रख देंगे और इसे अब दुवारा से हम छान लेंगे अच्छे से हम इसे छानते हैं स्पून से प्रेस करते हैं इसका जो रस है वो छानकर निकाल लेंगे और यह हमारा बेल का शर्वत जो है वो छानकर अच्छे से निकल गया है अब हम दो ग्लास लेंगे और उसमें थोड़े से आइस क्यूब्स टालेंगे हमारे आइस क्यूब्स डल गए हैं अब हम इसमें शर्वत को डाल देंगे जच्चे से फिल कर देंगे इसमें अब हम थोड़ा थोड़ा सा काला नमक डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे इसमें अब हम थोड़ा सा जीरा पाउडर डालेंगे और यह हमारा बेल कर शर्वत बनका तयार है इसे सर्व करेंगे उम्मीद करती हूँ प्रेस से भी पसंद आई होगी अपनी राइप नीचे कमेंट्स में लिखें वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के लिए इस बटन को प्रेस करें धन्यवाद प्रेस करें लिए लिए लेगन जड़ा है रग्राइब करेंगे लिए नीवाद